Hey everyone, welcome to BIOLOGYATEASE. बच्चों, कुछ घंटों पहले आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल और कुछ और यूट्यूब चैनल जिन्हें आप NEET प्रिपरेशन और NEET अपडेट्स के लिए फॉलो करते हैं, उनके चैनल्स पर एक वीडियो देखी होगी जहां पर ये मेंशन किया हुआ है कि NEET 2024 की काउंसलिंग पोस्टपोन कर दी गई है। इसके रिगार्डिंग एमसीसी ने एक क्लैरिफिकेशन दी है। उन्होंने कहा है कि NEET 2024 की काउंसलिंग पोस्टपोन नहीं करी गई है, बल्कि अभी तक हमने स्केड्यूल नोटिफाई ही नहीं किया है। NEET यूजी 2024 की काउंसलिंग का स्केड्यूल हम थर्ड वीक ऑफ जुलाई और NEET पीजी की काउंसलिंग का स्केड्यूल हम मिड अगस्त में रिलीज करेंगे और उसके बाद काउंसलिंग के प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो कायदे से बात तो यही हुई ना कि NEET 2024 की काउंसलिंग की प्रोसेस पोस्टपोन हो गई है, क्योंकि according to the previous notice six जुलाई को आप लोगों की NEET 2024 की काउंसलिंग स्टार्ट हो जानी चाहिए थी। तो भले ही एमसीसी क्लैरिफिकेशन दे रहा है कि पोस्टपोन नहीं हुई है, पर पोस्टपोन तो हुई है ना, 6 जुलाई से स्टार्ट होनी चाहिए थी। तो उनका ये कहना है कि अब थर्ड वीक ऑफ जुलाई में NEET यूजी 2024 की काउंसलिंग का स्केड्यूल रिलीज होगा। दूसरी चीज, जब तक थर्ड वीक ऑफ जुलाई आती है तब तक हमारी एट्थ जुलाई की तारीख तो आ चुकी होगी, जब हमें सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग के जरिए शायद पता चल जाएगा कि RENEET 2024 होने भी वाला है या फिर नहीं। तो ऑल आईज ऑन एट्थ जुलाई 2024। 8 जुलाई को अगर सुप्रीम कोर्ट अपनी हियरिंग के जरिए फाइनल डिसीजन दे देता है कि RENEET 2024 होने वाला है, तब तो ये काउंसलिंग वाले चक्कर में हम लोग पढ़ने ही नहीं वाले। लेकिन अगर 8 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट अपनी फाइनल हियरिंग नहीं देता है और आगे की तारीख दे देता है हियरिंग के लिए, तब फिर पॉसिबिलिटी शायद RENEET की थोड़ी सी कम हो जाए, क्योंकि थर्ड वीक ऑफ जुलाई में एमसीसी काउंसलिंग का स्केड्यूल रिलीज कर देगी। तो इस वीडियो की अपडेट ये बताती है कि एमसीसी ने क्लैरिफिकेशन दी है कि थर्ड वीक ऑफ जुलाई में हम लोग NEET यूजी 2024 की काउंसलिंग का स्केड्यूल रिलीज कर देंगे। अब उससे पहले ये देख लो बच्चों कि सुप्रीम कोर्ट हियरिंग का फाइनल डिसीजन देता है तो RENEET होने की पॉसिबिलिटी बढ़ेगी। अगर सुप्रीम कोर्ट अगली हियरिंग की तारीख दे देता है तो फिर काउंसलिंग के प्रोसेस थर्ड वीक ऑफ जुलाई में जैसे स्केड्यूल रिलीज होता है उसके साथ स्टार्ट हो जाएगी। Thank you so much for watching this video and stay tuned for upcoming videos. Thank you.